छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल का BJP पर करारा प्रहार। जिस अस्पताल में पैदा हुए BJP के नेता, वो अस्पताल भी कांग्रेस की सरकार ने बनवाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के संग की बैठक। एमपी के सीएम शिवराज सिंह चौहान भी वीसी के जरिए हुए बैठक में शामिल। एमपी में सरकार सख्त। छत्तीसगढ़ में मनरेगा से हर हाथ को मिला काम। कबीरधाम जिले में 3377 दिव्यांगजनों को मिला रोजगार। शासकीय योजनाओं के बेहतर प्रबंधन का सकारात्मक नतीजा। और मध्य प्रदेश के रीवा में 13 साल की मासूम के साथ दुष्कर्म। रीवा में प्रतिदिन बढ़ता जा रहा अपराधों का ग्राफ। लगातार महिलाएं और बच्चियां हो रही घिनौनी वारदात का शिकार। नमस्कार, ANB news देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी राजपूत और हमारे खास कार्यक्रम स्वर्णिम मध्यप्रदेश छत्तीसगढ़ में आप सभी का स्वागत है। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भारतीय जनता पार्टी पर बड़ा हमला बोलते हुए कहा कि जिस अस्पताल में BJP के नेता पैदा हुए हैं, वो अस्पताल भी कांग्रेस की सरकार ने बनवाया है। सीएम भूपेश बघेल असम में विधानसभा चुनाव में प्रचार के लिए कांग्रेस की कमान संभाले हुए हैं। सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि कांग्रेस पार्टी की विचारधारा से प्रभावित होकर आइडिया ऑफ इंडिया बचाने की इस लड़ाई में हम राहुल गांधी के साथ शामिल होने वाले प्रत्येक व्यक्ति का मैं खुद आगे बढ़कर स्वागत करूंगा। उन्होंने असम के नाहरकटिया में BJP सहित आसू और एजेपी के कार्यकर्ता और पदाधिकारियों को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में प्रवेश करवाया। असम के दुलियाजान में सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि वादा है आप सबसे, असम में आप कांग्रेस की सरकार बनाइए, हम किसी भी कीमत पर सीएए लागू नहीं होने देंगे, चाहे कैसी भी ताकत क्यों ना सामने हो। उन्होंने कहा कि जनता जानती है कि कांग्रेस के पक्ष में उनका एक वोट असम में परिवर्तन लेकर आएगा। जनता का आशीर्वाद हमारे साथ है।
भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते हैं कि 70 साल में क्या किया। मैं उनके नेताओं से कहना चाहता हूं, जिस अस्पताल में तुम पैदा हुए वो कांग्रेस पार्टी ने बनाई, कांग्रेस की सरकार ने बनाई। जिस स्कूल में पढ़ते थे वो स्कूल कांग्रेस की सरकार ने बनाई। जिस कॉलेज से पढ़ के निकले हो वो कांग्रेस की सरकार ने बनाई। जिस सड़क में चलते हो वो कांग्रेस की सरकार ने बनाई। जिस रेलवे स्टेशन में चढ़ते हो रेलवे स्टेशन कांग्रेस की सरकार ने बनाई। जो हवाई जहाज एयरपोर्ट बना है उसमें घूमते हो वो भी कांग्रेस ने बनाया।
और आज सब बेचने लगे, एयरपोर्ट बेच दो, रेलवे स्टेशन बेच दो, ONGC बेच दो।
देश में कोरोना संकट के बढ़ते मामलों के बीच बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि राज्यों में टेस्टिंग बढ़ानी होगी और सख्ती बरतनी होगी, वरना कोरोना फिर चिंता बढ़ा सकता है। पीएम मोदी ने छोटे शहरों में टेस्टिंग बढ़ाने पर जोर देने की बात कही है। इस बैठक में मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान भी वीसी के जरिए शामिल हुए। बता दें कि कोरोना से बचने के लिए मध्य प्रदेश में भी भोपाल और इंदौर में नाइट कर्फ्यू लगाने का फैसला हुआ है। प्रदेश के 8 शहर जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, रतलाम, छिंदवाड़ा, बुरहानपुर, बैतूल और खरगोन में रात 10 बजे के बाद बाजार बंद रहेंगे। आदेश भी बुधवार 17 मार्च यानी कि आज से लागू हो चुका है। भोपाल में किसी भी प्रकार के धरने प्रदर्शन, रैली, जुलूस, यात्रा और समारोह पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाया गया है। छत्तीसगढ़ के कबीरधाम जिले के बोडला विकासखंड का वनांचल गांव तितरी जिला मुख्यालय से लगभग 65 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। शासकीय योजनाओं के बेहतर प्रबंधन का ही नतीजा है कि समाज का प्रत्येक वर्ग मनरेगा योजना से सीधे लाभान्वित हो रहा है। दिव्यांग बंशीलाल मरकाम महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत चालू वित्तीय वर्ष में 116 दिवस का रोजगार पूर्ण कर अपनी आजीविका कमा रहे हैं। अपने दोनों पैरों से 80% दिव्यांग श्री बंशीलाल मरकाम सामान्य व्यक्तियों की तरह चल फिर नहीं सकते, लेकिन काम करने का ऐसा जज्बा है जो सभी को प्रेरणा देता है। बंशीलाल और उनका परिवार मनरेगा में पंजीकृत है। 3 बच्चे और पत्नी के भरण पोषण की जिम्मेदारी बंशीलाल के कंधों पर है, लेकिन शारीरिक कमजोरी कभी इसके आड़े नहीं आई। तितरी गांव में होने वाले निजी डबरी कार्य हो या फिर अन्य कार्य, बंशीलाल को इन कार्यों में देखा जा सकता है और वो ग्रामीणों के साथ ये कार्य करते हैं। मध्य प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच शिवराज सिंह सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। बुधवार से भोपाल, इंदौर में नाइट कर्फ्यू लागू हो चुका है। साथ ही कई शहरों में बाजार रात 10 बजे के बाद बंद हो जाएंगे। इस पर हमारे संवाददाता ने आईजी हरिनारायण चारी मिश्र से खास बातचीत की।
बाद मध्य प्रदेश में भी लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण पर रोकथाम हेतु मध्य प्रदेश सरकार भी चिंतित है और इस पर प्रशासन भी लगातार एक्टिव नजर आ रही है। जहां मध्य प्रदेश की बात करें तो 817 केस कल रात्रि आई रिपोर्ट पर कोरोना पॉजिटिव संक्रमित मरीज आए, तो वहीं इंदौर की बात करें तो 264 इंदौर में कोरोना संक्रमित मरीज आए। वहीं भोपाल की बात करें तो 196 संक्रमित मरीज आए। तो मध्य प्रदेश में भी लगातार एक अंदेशा महाराष्ट्र की तर्ज पर लगाया जा रहा था कि यहाँ पर भी नाइट कर्फ्यू या लॉकडाउन लगेगा। इसी को लेकर अब मध्य प्रदेश सरकार ने भी साफ दिशा निर्देश दिए हैं। वहीं बात करें औद्योगिक राजधानी इंदौर और भोपाल की तो यहाँ पर नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है, जिसको लेकर प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रहा है। और इसी पर हमारे साथ आज इंदौर आईजी श्री हरिनारायण चारी मिश्र जी भी हैं, जो स्वयं बताएंगे किस तरह से लोगों से जो नाइट कर्फ्यू लगाया गया है उस पर किस तरह से पालन किया जाएगा और क्या क्या रणनीतियों के तहत इस पर कार्रवाई की जाएगी और लोगों को भी दिशा निर्देश दिए जाएंगे। सर
मुख्य तौर पर बढ़ते हुए कोरोना की चुनौती को देखते हुए यह प्रतिबंध प्रभावी हो गए हैं। इसमें रात्रि 10 बजे से सुबह 6 बजे तक के प्रतिबंध प्रभावी होंगे। समान तौर पर जो भी गैर ज़रूरी चीज़ें हैं, गैर ज़रूरी आवागमन है, वो प्रतिबंधित रहेगा। इसके अंतर्गत दवा की जो दुकानें हैं या मुख्यतः bus stand, railway station, airport, ये इस बंधन से मुक्त होंगे। लेकिन समान तौर पर वैसी चीज़ें जो अनावश्यक हैं, जैसे कि 10 बजे के बाद जो यहाँ पे इंदौर में हम जानते हैं कि बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पर खाने के लिए देर रात तक लोग रहते हैं, बहुत सारे ऐसे रेस्टोरेंट और बाकी चीज़ें, उन पर प्रतिबंध ज़रूर रहेगा। किसी भी जगह पे असामान्य रूप से इकट्ठा होना, असामान्य रूप से इस तरह के किसी भी जुलूस सभा को करना, ये पूरी तरीके से अब प्रतिबंधित होगा। क्लासेज, किसी भी तरह के एक सभा के अंदर अगर कोई कार्यक्रम करना हो किसी कक्ष में, तो उसमें उसकी निर्धारित क्षमता से 50% लोग ही आ सकते हैं और उसके अलावा अधिकतम संख्या 50 हो सकती है। साथ साथ विभिन्न तरह के जो आयोजन हैं, जैसे कि शादी ब्याह जैसे जो आयोजन है, उसमें अधिकतम संख्या 200 हो सकती है। इसके अलावा बारात में अधिकतम संख्या 50 हो सकती है। मुख्य तौर पे किसी भी तरह के आयोजन से पहले एक अनुमति लेनी होगी और इसमें इस संख्या का उल्लेख करना आवश्यक होगा। साथ बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन जैसी जगह जहाँ पे लोगों का आवागमन हो, उस पर प्रतिबंध नहीं रहेगा। लेकिन उद्देश्य यह है कि लोग इसको जागरूकता के रूप में लें, जागरूक होकर के इन सारे जो एहतियात बताए जा रहे हैं उनका पालन करें और मुख्य तौर पर इन मामलों को गंभीरता से लें, क्योंकि एक बड़ी चुनौती फिर हमारे सामने आ चुकी है।
तो ये तो थे हमारे साथ इंदौर आईजी श्री हरिनारायणचारी मिश्र जी थे, जिनका साफ तौर पर कहना है कि इंदौर में जिस कदर कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है उसको देखते हुए पुलिस प्रशासन पूरी तरह से एक्टिव नजर आ रही है और पहले भी पुलिस प्रशासन ने काफ़ी काबिले तारीफ कार्य किया है और फ्रंट लाइन वर्कर रहते हुए इंदौर में जिस कदर कोरोना फैला है उस समय भी पुलिस प्रशासन का कहीं ना कहीं काफ़ी योगदान था। और एक बार फिर मध्य प्रदेश में कोरोना का संक्रमण बढ़ता नजर आ रहा है, जिसको लेकर नाइट कर्फ्यू लगाया गया। फिलहाल पुलिस प्रशासन श्री आईजी इंदौर आईजी हरिनारायणचारी मिश्र जी के नेतृत्व में लगातार पुलिस प्रशासन इस पर एक्टिव नजर आ रहा है और लगातार लोगों को कोरोना से बचाव के लिए लगातार सुझाव और उस पर लगातार निगरानी करता नजर आ रहा है। इंदौर मध्य प्रदेश के लिए अनिल चौधरी के साथ गणेश तिवारी की रिपोर्ट।
पूर्व में किसानों के नाम पर सरकार बनाने वाली कमलनाथ सरकार के द्वारा किसानों को बांटने के लिए महंगे एसीपी एल्यूमिनियम शीट से बनाए गए लाखों रुपए के हजारों प्रमाण पत्र उज्जैन के बड़नगर रोड स्थित कबाड़ी की दुकान से मिले हैं। कबाड़ी वाले का कहना है कि इसने इंदौर के एक बैंक से इसे खरीदा है। आम लोगों की खून पसीने की गाढ़ी कमाई बर्बादी में जाते हुए आप खुद वीडियो फुटेज में साफ तौर पर देख सकते हैं। पूरे मामले में अब कांग्रेस के प्रदेश सचिव कमल चौहान का ये कहना है कि योजना में प्रमाण पत्र न बांटने के लिए जिम्मेवार तत्कालीन अधिकारी हैं।
जिन्होंने कार्य को ठीक से नहीं किया। वहीं अब जांच का विषय ये भी है कि आखिर इंदौर की किस बैंक से इन्हें खरीदा गया और जब कमलनाथ सरकार थी और उनके दावे के अनुसार किसानों की ऋण माफी हुई तो आखिर ये प्रमाण पत्र क्यों बांटे नहीं गए।
कबाड़ में मिले कमलनाथ सरकार द्वारा जारी किए गए किसानों के लिए जो तामपत्र दिए गए थे, किसान ऋण योजना को माफ़ करने के लिए बैंकों में दिए गए थे, वो कबाड़ में मिले हैं। उज्जैन शहर के एक बड़नगर रोड पर एक कोने में कबाड़ वाले की दुकान है, जहां पर ये तामपत्र पाए गए हैं, जिसको लेकर कल ही विधानसभा में कांग्रेस ने हंगामा मचाया था और सरकार पर उंगली उठाई थी कि किसानों के कर्ज माफ़ी नहीं हो रहे हैं। इन तामपत्र मिलने के बाद सरकार में और कई जगहों पर इसका एक हंगामा मचा हुआ है। कल निजी कार्यक्रम में आए हुए गृह मंत्री नरोत्तम मिश्र जी से इस बारे में चर्चा की गई, तब उन्होंने बताया कि ये जिनके तामपत्र हैं ये वही बता सकते हैं कि तामपत्र किस लिए दिए गए थे या क्या कारण, इन तामपत्रों को देने के क्या कारण थे, या सरकार कांग्रेस सरकार इस फसल ऋण माफ़ी को किसान को कर पाई है नहीं कर पाई है। उज्जैन से ANB news के लिए विजेंद्र यादव।
जो है कमलनाथ सरकार के दौरान कमलनाथ सरकार ने जब किसानों को बांटने के लिए ताम्रपत्र बनवाए थे तो ACP के तकरीबन एल्यूमिनियम से बने हुए तकरीबन 5000 से ज़्यादा जो है ताम्रपत्र वहाँ पे कबाड़ में मिले हैं। क्या कहना है, क्या किसानों के लिए जो बनाए गए ताम्रपत्र वहाँ कबाड़ की दुकान पर पहुँच गए?
कमलनाथ जी ठीक जवाब दे पाएंगे इसका, या उनकी सरकार का कोई नुमाइंदा जो उस समय रहा होगा वो ठीक दे पाएंगे।
लेकिन आपको लग रहा है कि उस दौरान जब बनाए गए थे लगातार BJP सरकार उन पर आरोप लगाती रही है कि जो है कर्जा माफी नहीं हुई है, कर्ज माफी भी नहीं हुई है और कर्ज माफी के दौरान के ही वो बने हुए हैं।
प्रमाण पत्र कार्य हम तो कह रहे हैं कि ना आप कांग्रेस के कमलनाथ की सुनो, ना भाजपा के नरोत्तम की सुनो। आप खुद ही जाओ, एक आध किसान ऐसा लाओ जिसका 2 लाख माफ हुआ हो, तो हमको लगेगा कि हाँ वास्तव में झूठ बोलना है, ताम्र के हों या कागज के हों।
मध्य प्रदेश के छतरपुर के बड़ा मल्हारा में हत्या का एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। मंगलवार शाम को दो अज्ञात बाइक सवारों ने कांग्रेस नेता और घुवारा ब्लॉक कांग्रेस के अध्यक्ष इंद्र प्रताप सिंह परमार की गोली मारकर हत्या कर दी। इसके बाद से कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े होने लगे हैं। सुनिए मध्य प्रदेश के नेताओं की प्रतिक्रिया।
मिली हुई सरकार है और यहाँ के जो जिम्मेदार लोग हैं वो पश्चिम बंगाल में सुशासन के पाठ पढ़ाते हैं कि मध्य प्रदेश में सुशासन है और वहां पे जाके सुशासन की बात करते हैं। स्पष्ट है प्रदेश में गुंडा राज हावी है, माफिया राज हावी है और जिस प्रकार से लगातार जो लोग माफियाओं के खिलाफ आवाज उठाते हैं उनको टारगेट करके हत्या करी जाती है। कहीं ना कहीं ये बड़ी चिंता का विषय है और लगातार ये घटनाएं मध्य प्रदेश की कानून व्यवस्था की, रोज बलात्कार हो रहे हैं, रोज हत्याएं हो रही है, रोज प्रदेश के अंदर अराजक तत्व हावी हो रहे हैं और गृह मंत्री कंगना की सुरक्षा में लगे हुए हैं और कहीं ना कहीं पश्चिम बंगाल में सुशासन दिखाने में लगे हुए हैं।
हत्या है कांग्रेस लीडर की छतरपुर एक ही जिले में।
बिल्कुल स्पष्ट है, छतरपुर में इससे पहले नीरज दीक्षित विधायक के उनके प्रतिनिधि की हत्या कर दी जाती है, आज गुहारा के ब्लॉक अध्यक्ष की हत्या कर दी जाती है। कानून व्यवस्था माफियाओं के घर में रखी हुई है और पुलिस प्रशासन उनके मूक दर्शक बन के काम कर रहा है, उनके सहयोगी के रूप में काम कर रहा है और सरकार हत्यारों को श्रेय देने का काम कर रही है और सारे।
देखिए, ये बड़ा गंभीर मामला है और इस मामले की जांच हो रही है, दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। आप ये देखिए कि दो घटना हुई है, दोनों में करनी सेना से जुड़े हुए लोग मारे गए। एक में परिवार के सदस्य ने हत्या की है और दूसरे मामले में भी पुलिस जांच कर रही है और उसके अंत तक पहुंची है और जल्दी अपराधी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मुझे लगता है कि जो 15 माह की सरकार थी उसमें जो कांग्रेस के नेताओं ने लेन देन किए थे और जो लोगों से वादे किए थे और जो भी मामले उनने किए थे, कहीं ना कहीं उससे जुड़ा हुआ ये एंगल सब सामने आ रहे हैं और गंभीरता से जांच हो रही है। पूरा मामला आपके सामने जल्दी आ जाएगा। देखिए कि जितने भी मामले सामने आते हैं, ऐसा एक भी मामला नहीं होगा जिसमें अपराधी गिरफ्तार नहीं होता है। 7.5 करोड़ मध्य प्रदेश की जनता की जिम्मेदारी हमारी है और रक्षा और सुरक्षा की, उसके लिए हम लगातार कदम उठा रहे हैं। ये घटना दुर्भाग्यपूर्ण है, पर अपराधी बख्शे नहीं जाएंगे, तुरंत उनको गिरफ्तार करके उनके मुकाम तक पहुंचाया जाएगा।
देखिए, मध्य प्रदेश में जिस तरह से अपराधियों का बोलबाला बढ़ रहा है, राजनीतिक हत्याओं का दौर चालू हो गया है। छतरपुर जिले में कुछ दिन पहले हमारे एक विधायक प्रतिनिधि की हत्या हुई, उसके बाद ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष की कल हत्या की गई और अभी तक हत्यारों का कोई सुराग नहीं मिला। पूरी तरह जंगल राज की स्थिति है। अपराधियों को भाजपा के नेताओं का संरक्षण है। भाजपा नेताओं के संरक्षण में कांग्रेस के नेताओं की राजनीतिक हत्याएं की जा रही हैं।
पुलिस पार्टी पे हमला हुआ है, वो एक गांव से ट्रैक्टर लेने गए थे जिससे एक्सीडेंट हुआ था अवैध परिवहन करते हुए।
देखिए, जिस तरह से मुरैना में लगातार घटनाएं दिखाई दे रही हैं, अवैध रेत खनन और अवैध उत्खनन की वजह से अपराध लगातार बढ़ रहे हैं। भाजपा के एक बड़े नेता के पुत्र को राजस्थान सरकार द्वारा ढूंढा जा रहा है, लेकिन मध्य प्रदेश में संरक्षण दिया जा रहा है। जब इस तरह से अवैध उत्खनन वालों को संरक्षण दिया जाएगा तो अपराध होना निश्चित है और ये अपराधी पूरी तरह सरकार के संरक्षण में काम कर रहे हैं।
प्रदेश की कानून।
और इसी के साथ स्वर्णिम मध्यप्रदेश छत्तीसगढ़ में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
क्या आप दुबले?